दोस्तों साप दुनिया के हर एक हिस्से में दिखने को मिलते है अगर इंडिया की बात करे तो कई प्रजादी के साप दिखने को मिलते है और दोस्तों आपने भी कई तरह के साप को देखे होगे लेकिन दोस्तों आज के वीडियो में मैं कुछ अनुके साप के बारे में बतान अमेरिका में पाए जाते ए और यहां के लोग उन सापों को अपने घर में ज़्यादातर पालने के लिए पसंद करते है,।ू इस साप दिखने में बहुत अनोखे लगते है। उन के अंदर जहर पाए जाते है लेकिन इंसानों के लिए वो ज़्यादा तर खतरनाग नहीं होता गार्डस में विबिन रंगों में पाये जाते है पुंच से गर्दन तक तरह तरह रंग में पाये जाते है उनके बोड़ी पर ब्लेट, यलो, ग्रीन, वाइट जैसे सेफ होते है ये साब काफी छोटे होते है अगर उनके लंबाई की बात की जाये तो वो 30 सींच तक बढ़ती है ज्यादा से ज्यादा 5 पीट तक होती है ये ज्यादा तर मेड़क एवं मचली का सिकार करना पसंद करते है ये साब अपनी साइट से हिसाब से बहुत तेजी से बागने की शमता रखते है ये रप्तार का इस्तमाज सिकारियों से बतने के लिए करते है रेड हेडेट स्नेक ये साब दक्सिनी थाइलेंग के पहाडों में पाये जाते है ये साप दिखने में जितने अच्छे लगते है उतने कई गुना ज्यादा खतरनाग भी होते है ये साप का जहर बेहत खतरनाग होता है माना जाता है अगर कोई इंसान को काट ले तो बचना बेहत मुश्किल हो जाता है अगर आपको ये साप दिखाए जे तो उनकी खुबसूरती की देखकर नज़्दीक बिल्कूल न जाई ये जितने अच्छे लग दिखते है उतने शातिर होते है उसके पास जाने सी गलती मत करना पीट वाइपर स्नेक ये साप माना जाता है कि बड़े जहरीले होते है पीट वाइपर स्नेक की प्रजाती हिमालय के ब्रह्मा राष्ट के पहाड़ों में देखी गई थी सन दोजार दो में ये साप अनोके रंग में पाये जाते है जैसे कि ग्रीन, यलो, रेड, गुल्डन, ब्ल्यू जैसे तरह-तरह रंगों में और भी मज़ेदाल लगते थे नर साप को लाल रंग की आँख होती है और मादा को पीले रंग की आँख होती है जबकि मेल साप कलरफूल होते है और फिमेल साप उतने कलरफूल नहीं होते अगर उन साप की लंबाई की बात करे तो तकरीबन 4 फीट तक होती है ये साप काफी अनोके लगते है ये पतले से दिखने वाले हरे रंग के साफ बेहर आकरशक होते है ये साफ की बोड़ी दिखने में बड़ी और नखिली होती है जिसे हम पॉइंटे हेड भी कहते है ये साफ उनकी खुबसूती का पता तब लगता है कि जब उसके आसपास कोई खत्रा मनड़ा रहा है उससे ख ज़ियादा जहरीले नहीं होते उसिकारण इंसानों को काटले तो उसका जहर का असर ज़्यादातर नहीं होता इसकारण कई लोग उसे पालना पसंद करते है उनका सरी पत्रली हरी बिल जैसा होता है यह साब बेहद अनुखे होते है ब्राजिलियन रेम्बो बोवा स्नेक यह साब प्रकृति के सबसे सुन्दर सापों में से एक है जिने ब्राजिलियन रेम्बो बोवा नाम से पहचाने जाते है उनकी बॉडी पर बेहद अनोखे डिजाइन के दिखने को मिलती है यसाफ सबसे अनोखी बात तो हिये है कि यसाफ की सरीर पर स्किल प्रिजनम की तरह काम करती है सूरिया के कीरणों रिफ्रेट्स करके अपने सरीर को मेखदनुष के रंगों में दिखाते है जो दिखने में वो आई केचप होते है इसलिए रेंबो स्नेक नाम से उनकी पहचान होती है उनके लंबाई 7 पिट तक बढ़ सकती है यसाब एमेजन रेंड पॉरस में पाए जाते है और वेनुजुला में पाए जाते है